अभी बारिश के मौसम की शुरुआत हुई है और यह कहना संभव नहीं है कि सांप बिच्छू जैसे जहरीले जीवों से कब सामना हो जाए, कहा नहीं जा सकता। ऐसे में सतर्कता ही सबसे आसान तरीका है। सावनेर शहर में जायसवाल लेआउट में भी ऐसा ही मामला सामने आया, जहां कोबरा प्रजाति के जहरीले नाग महाराज रसोई घर के बर्तनों वाले रैक में डेरा जमाए नजर आने से घर वालों की सांसें फूल गई। प्राय सांप मनुष्य का शत्रु नहीं मित्र है और भारतवर्ष में सांपों की लगभग 278 प्रजातियां हैं, जिनमें से 15% ही जहरीले सांप होते हैं। सांपों का मुख्य भोजन चूहे होते हैं और सांप उन पर प्राकृतिक रूप से नियंत्रित करने का काम करते हैं। किसानों की लगभग 26% फसल और अनाज हर वर्ष चट कर जाते हैं, तो वहीं सांप चूहे खाकर अनाज को सुरक्षित रखने का काम कर पर्यावरण संरक्षण का मुख्य घटक है। 4 जुलाई को सुबह करीब 9:30 बजे सुरेश हजारे निवासी जायसवाल लेआउट के घर किचन के बर्तन रखने वाले रैक में 4 फुट लंबा कोबरा प्रजाति के विषैले नागराज दिखाई देने पर सर्प मित्र अजय पटेल को सूचना दी। घटना की गंभीरता देख वे अपने कुछ साथियों के साथ घटनास्थल पहुंचकर सांप को पकड़कर जंगल में छोड़ दिया गया। तब जाकर परिवार ने चैन की सांस ली। सामने क्षेत्र में कार्यरत सर्प मित्र घनश्याम तुर्के ने नागरिकों को सांप के काटने या इसी तरह के अन्य प्रकार से बचने के लिए कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं दी कि घर के आसपास जमे पत्थरों, ईंटों, लकड़ी के अनावश्यक ढेर ना छोड़ें, खिड़की के पास पेड़ न लगाएं, सांपों को मारने और पकड़ने की कोशिश ना करें, सांप के काटने पर घरेलू इलाज के और झाड़ फूंक में समय जाया ना करें, तुरंत नजदीकी अस्पताल पहुंचकर उचित इलाज कराएं। अगर आपके आस पड़ोस में अगर सांप, बिच्छू जैसे जहरीले प्राणी नजर आए तो सर्प मित्र घनश्याम तुर्के, अजय पटेल, मोहित बारस्कर, सूरज ताभाने, संकेत गमे, अक्षय आवारी, हर्ष बिलवार, शेखर ध्यार आदि को संपर्क करने की विनती की। सावनेर से INBCN NEWS के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।